और महँगाई के कारण जो हम जो दो पैसा कमाते भी हैं उससे जीवन यापन नहीं हो रहा है। सरकार अगर चाहती और चाहे तो महँगाई को कम कर सकता है, रोज़गार की व्यवस्था कर सकता है। कर्ज लेने पर महाजन से कर्ज हम कर्ज लेने से, से हमको बचा सकता है। ऐसी बिहार में कितने ऐसे परिवार हैं जो आज मतलब जीवन यापन के लिए कर्ज लेने पर विवश हुए हैं और कर्ज न सधा पा रहे हैं और कल वो इसके लिए आत्महत्या पर विचार कर रहे हैं। वैसे परिवारों को चिन्हित किया जाए और सरकार तमाम वैसे परिवारों को सहायता प्रदान करे।
हाल ही में SAMASTIPUR जिले में एक ही परिवार के पाँच सदस्यों का शव फंदे से लटका मिला, जिसके बाद इस बात को कहा गया कि आर्थिक तंगी से मजबूर होकर उन सभी ने आत्महत्या की। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए SAMASTIPUR से RJD के विधायक है अख्तरुल ईमान जी। किस तरीके से देख रहे हैं पाँच लोगों ने आत्महत्या की?
इस ये बहुत हृदय विदारक घटना है और इसके लिए हम लोग समझते हैं कि जिस तरह से अभी बेरोज़गारी एक गंभीर समस्या बन गई है कि लोग के पास काम नहीं है, घर जीवन यापन की व्यवस्था नहीं है और महँगाई भी ऐसे आस, आसमान पे चढ़ गई है और महँगाई के कारण जो हम जो दो पैसा कमाते भी हैं उससे जीवन यापन नहीं हो रहा है, लोग कर्ज लेने पे विवश हो रहे हैं, कर्ज सधाने की कोई व्यवस्था नहीं है। तो मुझे लगता है कि इसकी वर्तमान स्थिति, ये जो मौतें हुई है उसके लिए सरकार जिम्मेदार है। सरकार अगर चाहती और चाहे तो महँगाई को कम कर सकता है, रोज़गार की व्यवस्था कर सकता है, कर्ज लेने पर महाजन से कर्ज हम कर्ज लेने से, से हमको बचा सकता है, ऐसी व्यवस्था डेवलप कर सकता है। इसलिए इस मौत की जिम्मेदार हम मानते हैं कि बिहार सरकार हो चाहे केंद्र की सरकार हो, उनका दायित्व है कि राज्य के रहने वाली जनता, देश में रहने वाली जनता किसी भी इस तरह के अनावश्यक कर्ज में ना डूब जाए और अपने बच्चे के जीवन यापन भोजन के लिए उसको महाजन से पैसा लेके जीवन यापन ना करना पड़े कि ताकि कल होके महाजन के डर से, पैसा मांगे जाने के डर से उसको आत्महत्या करना पड़ जाए। तो इसके लिए पूरी तरह से हम जिम्मेदार ठहराते हैं राज्य सरकार और केंद्र सरकार को इसकी मौत की जिम्मेदार है। और सरकार एक, एक कमेटी बना करके इसकी जांच करवाए कि और बिहार में कितने ऐसे परिवार हैं जो आज मतलब जीवन यापन के लिए कर्ज लेने पे विवश हुए हैं और कर्ज न सधा पा रहे हैं और कल वो इसके लिए आत्महत्या पर विचार कर रहे हैं। वैसे परिवारों को चिन्हित किया जाए और सरकार तमाम वैसे परिवारों को सहायता प्रदान करे ताकि इस तरह की घटना की पुनरावृत्ति ना हो। अगर ऐसी घटना की पुनरावृत्ति होती है तो पूरी तरह से वर्तमान सरकार इसके लिए जिम्मेदार होगी, क्योंकि वह एक एक तरह सरकार का यह दायित्व होता है कि अपने जनता को हर तरह की सुविधाएं उपलब्ध कराए ताकि वो अपने जीवन के लिए, अपने बच्चे के जीवन के लिए उनको इस तरह के मकर जाल में फंस करके आत्महत्या न करना पड़े।
ये आत्महत्या है या हत्या है? क्योंकि परिजन जो हैं वो ये आशंका जता रहे हैं और एक तरीके से कहें तो आरोप लगा रहे हैं। जो समस्तीपुर जिले की पुलिस है और साथ ही साथ जिन लोगों से कर्ज लिया था उन पे आरोप लगा रहे हैं कि उन लोगों ने हत्या की है।
देखिए, एक गरीब परिवार, ठीक है, ये ऐसे तो इसकी जांच होनी चाहिए, एसआईटी गठित हो, जांच हो, लेकिन इतना तो समझ में आता है कोई व्यक्ति पर कर्ज लिया दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, एक लाख रुपया, तो क्या लाख पचास हज़ार के लिए कोई व्यक्ति उस व्यक्ति को जान ले सकता है नाराजगी में? उसके बेटा, बेटी, पत्नी, परिवार, तमाम लोगों का जान ले लेगा, ये कहीं से लगता नहीं है ऐसी बात। हाँ, अब दूसरी अगर ये आरोप लगाया जा रहा है कि वो कर्ज लेने पर कर्ज वापस करने का दबाव बना रहा था और जिसके कारण इसने आत्महत्या किया, तो इसकी भी जांच हो और उसके तहत कौन सी धाराएं का उपयोग होता है तो वो किया जाए। लेकिन ऐसी स्थिति बिहार में क्यों है, ऐसी स्थिति देश में क्यों है कि लोग अपने बच्चे को, बीवी को जिंदा रखने के लिए महाजन से कर्जा मांग करके वो खा रहे हैं? क्यों नहीं रोजगार की व्यवस्था पैदा की जा रही है? क्यों ये आसमान पे चढ़ती महंगाई को कम किया जा रहा है? क्यों नहीं आवश्यक कार्य जो जीवन में है उसके लिए सरकार को योजनाएं चला रही है कोई आदमी जी सके? कैसे कोई आदमी अपने जिंदगी जीने के लिए कर्ज में डूब जाता है और आत्महत्या कर रहा है, ये काफ़ी चिंता की विषय है। और जो वर्तमान में केंद्र में बैठी मोदी सरकार हो या बिहार में बैठी एनडीए की नीतीश सरकार हो, इनको विचार करना चाहिए। यह सवाल पूरे देश में कलंकित हुआ है, बिहार और समस्तीपुर, और इसकी जांच होनी चाहिए।
चलिए चलिए, RJD के विधायक थे हमारे साथ। आत्महत्या है या हत्या, ये तो फिर जांच का विषय है और इस पे जांच की मांग भी इन्होंने की है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये एक परिवार का हाल ऐसा नहीं है, बिहार में और भी कई ऐसे परिवार हैं जो आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है। निषेध ठाकुर, dtvbharat, Patna.